Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, Fundamental Rights में आज हम करने वाले हैं writs jurisdiction of Supreme Court under Article 32। तो जो सुप्रीम कोर्ट का रिट क्षेत्राधिकार है वो Article 32 में आता है, जो कि एक फंडामेंटल राइट है, हमारा मौलिक अधिकार है। इसी तरह से हाई कोर्ट का भी रिट जुरिस्डिक्शन होता है, रिट क्षेत्राधिकार होता है, जो आता है Article 226 के अंडर, लेकिन ये फंडामेंटल राइट की श्रेणी में नहीं आता। हाँ, Fundamental Rights के वायलेशन पर रिट्स हाई कोर्ट भी इशू कर सकते हैं, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का क्षेत्राधिकार है, Writs Jurisdiction है, वो केवल फंडामेंटल राइट तक सीमित है। वहीं हाई कोर्ट का फंडामेंटल राइट के साथ बाकी लीगल राइट्स के लिए भी रिट्स इशू करने का अधिकार है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं with understanding about the writs. तो जो रिट होती है वो एक ऑर्डर होता है जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के द्वारा दिया गया होता है to carry out their orders, मतलब उनका जो ऑर्डर उन्हें उनके द्वारा दिया गया है उसको सही तरीके से कैरी आउट किया जाए for the execution of affected persons fundamental right, ताकि जो व्यक्ति है जिसकी फंडामेंटल राइट का वायलेशन हुआ है उसको सही तरीके से एग्जीक्यूट किया जा सके। या फिर अगर हम हाई कोर्ट के केस में बात करें तो लीगल राइट के केस में भी रिट्स इशू की जाती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट इशू करते हैं writs under Article 32, whereas high courts can issue writs under Article 226। Article 32 जो कि एक फंडामेंटल राइट है, ये राइट है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट का Writs Jurisdiction भी आता है। ठीक है, ये उसी में रिट्स की बात की गई है। Article 32 बेसिकली कंफर करता है रेमेडीज, हमें रेमेडीज दी गई हैं for the enforcement of a fundamental rights of any aggrieved person. हमारी अगर Fundamental Rights का you know वायलेशन हो रहा है तो उनको एनफोर्स करने के लिए राइट ऑफ टू रेमेडीज है ये। ठीक है, आप सोच के देखिए कि आपको अधिकार तो दे दिए लेकिन उनकी एनफोर्सिबिलिटी इंश्योर नहीं की गई है, तो उन अधिकारों का कोई, कोई मायने ही नहीं है। तो ये Article 32 जो कि फंडामेंटल राइट है, ये वो एनफोर्सिबिलिटी इंश्योर करने के लिए है। ठीक है, ये रिट्स जो है बोरो की गई है इंग्लिश लॉ से, जहां पर इनको प्रेरोगेटिव रिट्स भी कहा जाता है। अब doctor B R Ambedkar, who is also known as the father of the Indian Constitution, उन्होंने Article 32 को सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल बताया है कॉन्स्टिट्यूशन का। यहाँ पर उन्होंने कहा, quote unquote, an article without which this constitution would be nullity. इस कॉन्स्टिट्यूशन के कोई मायने नहीं रहेंगे। It is the very soul of the constitution and the very heart of it. तो ये संविधान की हृदय और आत्मा है, हार्ट और सोल है कॉन्स्टिट्यूशन की। Article 32 बेसिक फीचर में आता है कॉन्स्टिट्यूशन के हमारे, तो ये बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर इंक्लूड किया गया है इसको।
इसका मतलब ना तो इसको इसको छोटा किया जा, अब्रिज किया जा सकता है, मतलब इसमें से कुछ चीज़ें हटाई नहीं जा सकती है, ना ही इसको ऑल टुगेदर हटाया जा सकता है by way of amendment in the to the constitution. संविधान में संशोधन करके इसको हटाया नहीं जा सकता है, क्योंकि ये बेसिक स्ट्रक्चर बनाता है हमारे संविधान। ठीक है, इसके बारे में और ज़्यादा बात करेंगे, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है। This is my Telegram channel जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट, शेड्यूल्स, पीडीएफ्स के लिए। एन डी लाइव टेन मेरा कोड है दोस्तों, जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने सब्सक्रिप्शंस के लिए या फिर अनलॉक करने के लिए एक्सक्लूसिव कंटेंट को, और आपको flat thirty five percent discount, minimum thirty five percent discount मिल जाएगा इस कोड के साथ आपके सब्सक्रिप्शंस पर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में आपको एक काउंसलिंग फॉर्म मिलेगा, उस काउंसलिंग फॉर्म को फिल कर दीजिए। वहाँ पर आपसे एडुकेटर कोड पूछा जाएगा। Do not forget to mention my code N D live ten. ठीक है, एडमिशंस की मैं बात करूँ तो एडमिशंस ओपन है इन कोर्सेज में हमारे करोलबाग सेंटर में। आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं अपनी कोई भी जानकारी के लिए, कोई भी क्वेरी के लिए, डाउट के लिए। आपको यूज़ करना है मेरा code N D live ten to avail thirty five percent discount on your courses there. इसी तरह से मुखर्जी नगर में भी हम आपके लिए कोर्सेज लेकर आए हैं दोस्तों। आप चाहें तो पॉज कर सकते हैं वीडियो को और ये कोर्सेज देख सकते हैं कौन कौन से कोर्सेज हैं। मुखर्जी नगर सेंटर में आप विजिट कर सकते हैं अपने डाउट या क्वेरी के साथ, या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। कोड आपको यूज़ करना है N D live ten to avail thirty five percent discount. इसी के साथ प्रयागराज में भी हम एक सेंटर शुरू कर चुके हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको पहला, क्योंकि यहाँ पर बैचेस शुरू होंगे तो फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है मेरे कोड एन डी लाइव टेन के साथ। तो ये कोड यूज़ करना मत भूलिएगा काउंसलिंग फॉर्म में। और कोई भी क्वेरी प्रयागराज सेंटर संबंध में आपको हो तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। यहाँ ना केवल आपको जो यूपीएससी फाउंडेशन बैच है हमारा दो हज़ार पच्चीस छब्बीस का, उसका कोर्स मिल रहा है, बल्कि आपको प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स भी मिल रहा है और यूपीपीसीएस के लिए भी एक पूरा फाउंडेशन कोर्स हम लेकर आए। साथ ही दिल्ली में रहने वाले, दिल्ली के आसपास में रहने वाले एस्पिरेंट्स के लिए हम क्रैश कोर्सेज लेकर आए हैं दो हज़ार चौबीस की तैयारी के लिए दोस्तों। यहाँ पर सी सैट क्रैश कोर्स आपके लिए और प्रीलिम्स क्रैश कोर्स हम लेकर आए हैं at a very very nominal fee. अभी जाइए हमारा करोल बाग सेंटर विजिट कीजिए और इन कोर्सेज को अवेल कीजिए, कोर्सेज में एनरोल कीजिए और अपनी तैयारी को बिल्कुल सटीक बना दीजिए। चलिए अब टाइप्स ऑफ रिट्स की बात करते हैं। रिट्स तो हमने देख लिया, अब किस तरह, कितनी तरह के रिट्स हैं जो Fundamental Rights में दी। There are five type of writs which are habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari, quo warranto. एक एक करके इन रिट्स को समझते हैं। सबसे पहले आता है हेबियस कॉर्पस। हेबियस कॉर्पस एक लैटिन टर्म है, इसका लिटरल मीनिंग है to have, you may have the body, मतलब प्रस्तुत किया जाए व्यक्ति को, प्रेजेंट द बॉडी। ठीक है, ये रिट इशू की जाती है जब कोर्ट चाहते हैं कि जो व्यक्ति है जिसको डिटेन किया गया है, चाहे वो प्रिजन में हो या प्राइवेट कस्टडी में हो, उसको कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत किया जाए। और यदि उसका डिटेंशन इलीगल पाया जाता है तो उसको कोर्ट रिलीज भी कर सकते हैं। ठीक है, जो रिट है हेबियस कॉर्पस की, इसको इशू किया जाता है against both public authorities as well as private individual. तो ये एक लौती रिट है जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट भी लाई जा सकती है along with the public authority. Public मतलब जहां पर भी सरकारी है उनके अगेंस्ट तो आ ही सकती है, प्राइवेट लोगों के अगेंस्ट भी ये रिट इशू की जा सकती है। दूसरी है मैंडमस। मैंडमस अगेन एक लैटिन टर्म है, लैटिन वर्ड है, इसका मतलब है वी कमांड, हम आदेश देते हैं। ठीक है, मैंडमस एक ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का टू लोअर कोर्ट, ट्रिब्यूनल या फिर पब्लिक अथॉरिटी। अगेन किसी कोर्ट को हो सकता है, निचली अदालत को हो सकता है, किसी ट्रिब्यूनल को दिया जा सकता है या फिर पब्लिक अथॉरिटी को कि वो अपनी पब्लिक या स्टैट्यूटरी ड्यूटी जो है उसको परफॉर्म करे, अपना जो उनका कार्य है उसका निर्वहन करे। ये रिट ऑफ कमांड इशू की जाती है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के द्वारा जब कोई सरकारी अधिकारी या कोर्ट या कॉरपोरेशन या कोई भी पब्लिक अथॉरिटी जो है वो अपनी पब्लिक ड्यूटी, जिसको पब्लिक ड्यूटी करनी होती है लेकिन वो करते नहीं है, तो उनको ये यहाँ पर ये आता है मैंडमस का रिट कि भाई अपनी ड्यूटी पूरी कीजिए, अपना काम पूरा कीजिए जो आपकी जिम्मेदारी है। Writ of mandamus can not be issued against private individuals, ये किसी प्राइवेट व्यक्ति के या एंटिटी के अगेंस्ट नहीं आ सकती, बल्कि केवल पब्लिक अथॉरिटी, कोर्ट या ट्रिब्यूनल के। ठीक है, इसके बाद है तीसरी रिट सेरिटुरारी। ये सेरिटुरारी का लिटरल मीनिंग है टू बी सर्टिफाइड। अब ये जो रिट है ना, ये इशू की जाती है एक सुपीरियर कोर्ट के द्वारा अपने इंफीरियर कोर्ट, ट्रिब्यूनल या क्वाजी जुडिशियल अथॉरिटी। ठीक है, मतलब ये जुडिशियल रिट मान लीजिए आप कि कोई जब सीनियर सुपीरियर कोर्ट है ना, जैसे सुप्रीम कोर्ट इशू करेंगे इसको हाई कोर्ट को, हाई कोर्ट इशू कर सकते हैं इसको किसी ट्रिब्यूनल को या फिर क्वाजी जुडिशियल अथॉरिटी, निचली अदालतों को। ठीक है, लेकिन ये रिट इशू करने के पीछे कुछ कंडीशंस भी हैं जो होनी चाहिए, जैसे कि there should be a court, tribunal और एन ऑफिसर हैविंग लीगल अथॉरिटी। जब ये रिट इशू की जाए तो इसमें ये इन्वॉल्वमेंट होना जरूरी, कोई कोर्ट हो, कोई ट्रिब्यूनल हो या कोई व्यक्ति हो जिसमें क्या लीगल अथॉरिटी हो जो कि जो कि काम कर रहा है to determine the question with the duty to act judicially. ठीक है, मतलब वो जुडिशियल अथॉरिटी में काम कर रहा है। Such a court, tribunal और officer must have passed an order acting without jurisdiction. मतलब ये जो कोर्ट है, ट्रिब्यूनल है या जो ऑफिसर है उसने कोई ऑर्डर पास कर दिया है बिना अपने क्षेत्राधिकार के हुए, मतलब अपने क्षेत्राधिकार से बाहर जाकर। अब एक सीमा है ना कि आप इन मुद्दों पर सिर्फ डिसीजन ले सकते हैं, आप उससे बाहर जाकर डिसीजन ले रहे हैं, अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर निकलकर डिसीजन ले रहे हैं, उसके एक्सेस में डिसीजन ले रहे हैं, तो इसको इशू किया जाता है। ठीक है, this order could be against the principles of natural justice, और ये जो ऑर्डर दिया गया है ये प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस के अगेंस्ट हो सकता है, और the order could contain an error of judgement, या फिर इसमें कुछ गलती भी हो सकती है, तो ये रिट्स इशू की जाती हैं जो ऑर्डर पास किया गया। ठीक है, तो बेसिकली सेरिटरारी में क्या कहा गया है कि भाई ये जो आप कर रहे हैं ना ये गलत कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आ गया।
चलिए नाउ प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन भी अगेन एक तरह से एक जुडिशियल रिट की तरह देख सकते हो इसको, जहां पर हम पॉपुलरली इसको स्टे ऑर्डर की बात करते हैं। आप रोक दीजिए, ठीक है। सेरेटरारी में आपसे पूछा गया कि आप क्या कर रहे हैं। यहाँ पर जब हम इसकी बात करते हैं, आ, मतलब आपको ये समझना होगा कि सेरेटरारी कब आ रहा है, जब डिसीजन आ रहा है, डिसीजन आने के बाद सेरेटरारी रिट, रिट आती है। डिसीजन आ गया है, ऑर्डर पास हो गया है, order is passed, must have passed an order, order आने के बाद। Prohibition on the other hand it stays the proceedings, ये बीच में आ जाता है, रोक देता है कि अब इसके आगे आप कार्रवाई नहीं करेंगे, ठीक है। Writ of prohibition means to forbid और to stop and it's popular known as stay order. बीच में आ जाता है ना स्टे ऑर्डर प्रोसीडिंग्स के बीच में। ये रिट इशू की जाती है जब कोई लोअर कोर्ट या बॉडी ट्रांसग्रेस करती है अपने लिमिट्स और पावर्स वेस्टेड, अपने दायरे से बाहर जाकर आप डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे हैं, आपने डिसीजन लिया नहीं है लेकिन आप कोशिश कर रहे हैं, आप बियॉन्ड योर जुरिस्डिक्शन जाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो ये रिट जो है प्रोहिबिशन की इशू की जाती है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा टू एन इंफीरियर कोर्ट या क्वाजी जुडिशियल बॉडी, जिसे प्रोहिबिट किया जाता है निचले स्तर की जो अदालत है, निचली बॉडी जो है, कि वो जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं पर्टिकुलर केस में उनको रोक दे, उनको कंटिन्यू ना करे जहां पर उनका कोई भी जुरिस्डिक्शन नहीं है, ठीक है। इस after the issue of this writ proceedings जो होती हैं लोअर कोर्ट में वो खत्म हो जाती है, रुक जाती है, they come to an stop, come to a stop, ठीक है। अब प्रोहिबिशन सेरेटरारी में डिफरेंस तो मैं ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ आपको। सेरेटरारी जहां एक तरफ ऑर्डर डिसीजन आने के बाद Writs इशू की जा, रिट इशू की जाती है, वहीं prohibition during the pendency of proceedings available है, ठीक है। इसके बाद आती है आखिरी writ, which is the writ of quo warranto. Quo warranto literally का मतलब, इसका मतलब होता है बाय व्हाट वारंट, किस अथॉरिटी से, व्हाट इज योर अथॉरिटी। इस रिट को इशू किया जाता है with a view to restrain a person from holding a public office to which he is not entitled. मतलब कोई व्यक्ति किसी पब्लिक ऑफिस के लिए एंटाइटल्ड ही नहीं है और वो उसको फिर भी he is holding that office, तो उसको रोकने के लिए इस रिट को लाया जाता है। जो रिट है it requires the concerned person to explain the court what by what authority he holds office. उस व्यक्ति को रिट इशू की जाती है जो पब्लिक ऑफिस पर बैठा है सपोज कीजिए, और वो एंटाइटल्ड uh, ही नहीं है उस ऑफिस के लिए, उस पद के लिए, ठीक है। If a person has usurped a public office, the court may direct him not to carry out any activity in the office or may announce the office to be vacant. अगर ऐसा कोई व्यक्ति कर रहा है तो या तो उसको मना कर दिया जाएगा कि आप कोई भी काम नहीं करेंगे इस ऑफिस पर, इस पद पर बैठकर, या फिर उस ऑफिस को वेकेंट घोषित कर दिया जाता है। नाउ कोर्ट जो है इशू करते हैं रिट ऑफ क्वो वारंटो जब कोई व्यक्ति एक ऑफिस होल्ड करता है बियॉन्ड हिज रिटायरमेंट एज, मतलब रिटायर हो गए हैं लेकिन उसके बाद भी उस पद पर बने हुए हैं और काम कर रहे हैं, एक्शंस ले रहे हैं, तो ऐसे में जनरली ये रिट इशू की जाती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये पब्लिक ऑफिस की रिट है, प्राइवेट एंटिटी या बॉडी के लिए नहीं है, ठीक है, क्लियर। चलिए Now conditions क्या है? The office must be public and must be created by statute or by constitution itself. The office must be substantive one and not merely the function of employ or employment of a servant at the will and during the pleasure of another. मतलब पब्लिक ऑफिस होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। There must have been a contravention of the constitution or statute or statutory instrument in appointing such person to the office. किसी ना किसी कानून का उल्लंघन यहाँ पर हुआ होना चाहिए, कॉन्ट्रवीन होना चाहिए संविधान या कोई कार्य का, कानून है या कोई स्टैट्यूटरी इंस्ट्रूमेंट है उस व्यक्ति को उस पद पर बैठाने के लिए, तब ये रिट इशू की जाती है। तो दोस्तों before I end up end my session, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी हमारी एक्सक्लूसिव फ्री वर्कशॉप अटेंड कर सकते हैं विद दिस क्यूआर कोड। इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए। जनवरी 14 को ये होने वाली है 3 से 5 बजे हमारे करोलबाग सेंटर पे, और अपने डाउट एंड क्वेरी रिजॉल्व कीजिए हमारे एक्सपर्ट्स के साथ यहाँ पर। इसके अलावा ये सभी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती हैं हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर। That will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care.